मुख्य मंत्री अशो गहलोत ने आगामी वित्य वर्ष के बजट में बड़ी घोशना करते हुए बिजली उपोगदाओं को भी बड़ी रहत दी है इसके साथ ही पशुपालकों को दो रुपे प्रती लीटर दूद का बोनस बढ़ा कर पांच रुपे देने की घोशना की है सीएम ने बजट के माध्यम से क्रशी का अलग से बजट पेश किया जिसके माध्यम से किसान को सशक्त और मजबूत बनाने का वीजन सामने रखा इन सभी तमाम मुद्धों पर राजस्व मंत्री रामलाल जाट से खास बातचीत की एवन्टीवी समवादा ता दिनेश कसाना ने आज आगामी वित्यवर्स का बजट पेस किया है इस बजट में किसानों के लिए अलग से क्रसी का बजट लाया गया है और एक मिसन मोड पर काम करने की आवशक्ता बताई गई है हमारे साथ हैं राजस्व मंत्री और किसान नेता के तौर पर जिनकी छवी है रामलाल जाट रामलाल जी आज जो बज़ट पेश किया गया है खास बात यह कि करसी का अलग से बज़ट पेश किया गया और मिसन मोड पर किसानों को चुछ किसान अर्थवस्ता के धूरी है इस लेहाज से एक अलग बज़ट पेश किया किस रूप में लेए इतना सांदार बजट जो कोई आदमी सोच नहीं सकता ऐसी ऐसी योजनाओं पे फाइदा देने का यानि किसान मजदूर करमचारी व्यापारी हर बेरोजगार हर वरक को कोई फाइदा दे उसे राजस्तान का चौमू की विकास हो हर आदमी के जेब में दो पैसा जाएगा पैस पार्टी जिस तरह बोकलाट में केबल अपने गोशना पत्र में ऐसे वादे करती है और काम नहीं करती कि हम आई दगुनी कर देंगे करोड़ों की रोजगार दे देंगे किसानों को फाइदा देंगे किसानों को जिस तरह दरदर की ठोकरे खाने पे मजबूर किया आज पानी की कमी नहीं हो से फवारा सेट में नई माइक्रो लेवल पर जाकर उनको उस पदती का फाइदा देने का काम किया जिसे किसान की आई बढ़ेगी दूद पशूपालकों को दूद में पांच रुपे लिटर सबसीड़ी कोई कहता है कि पैसर सीज़ा पैसा एक अप्रे एक चुल में किसान का दर्द, एक चुल में मजदूर का दर्द, एक चुल में करमचेरी का दर्द, एक चुल में व्यापारी का दर्द, एक चुल में बेरुज़गार लड़कों का दर्द, असो गेलो जी ने समझा और उन सब चीजों को इस बजट में समावेश करते हुए उनको फाइदा देने का काम किया है बहुत सारी गोशना की गई हैं और साथ ही केजरिवाल जो मोडल है उसको भी अडाप्ट सरकार ने किया है कि किस तरह से बिजली के जो एक बड़ी समझे है लोगों को बिजली के बिलों को लेकर तो यह गोशना की गई है कि 100 यूनिट तक 50 यूनिट का फ्री करेंगे और 1500 यूनिट तक 3 रुपए अनुदान देंगे, 200 यूनिट तक 2 रुपए अनुदान देंगे कि यह गोशना की रेविन्यू बड़ी और अभी उन्होंने इस चीज को मुर्त रूप दिया है यह मौडल के राजस्तान का मौडल है यहां के तमाम जो वह आपके मीडिया के साथी जो फिल्ड से लेके आते हैं चीजें चैए प्रिंट मीडिया हो चाहिए सोचल मीडिया में चीज आती है इसे हमारे विदाइक है उन्होंने जो फीडबेक दिया इसे हमारे संगटन है कॉंग्रेश का परदेश जीर उनकी नेतुरत में मिटिंग बुलाई उनमें कारेकरतों का फीडबेक लिया उन तमांग फीडबेक को लेकर सोगलोजी ने मोडल अपनाया यहां के राजस्तान की जनतां से फीडबेक आया उसका मोडल है कि यह सरकार के भविष्ट की जो योजना है उसको आज जनता के सामने रखा है और एक तैय समय में समय बद तरीके से इनको इंप्लिमेंट भी किया जाएगा तो लगता है आपको की 2023 में इन तमाम गोशनाओं के बाद सरकार रिपीट हुए दो कसाना जी पहला एसे मुख्य मंधरी हैं जिन्होंने बाकाइदा पोस्टर लगा की यह काया कि मेरे 70% वादे में पूरे किये कोई मुख्य मंतरी जी कोई परदान मंतरी जी अगर उनके जन गोशना पत्र के पोस्टर लगा के यह कह दे कि मैंने 70% वादे पूरे किये तीन साल हुए उन्होंने पोस्टर लगाए बाकाइदा बजेट की समेक्षा की निती का दस्तावे जन गोशना को लागू किया चीप सेकेर्टरी को देखकर उसको ओपीशल गवर्मेंट डॉकुमेंट बनाया और उसके आदार पे जी लागू हुआ उसमे पर अच्छी टीम है 100% यह जमीन पर आएगा एक अप्रिल के बाद आपको विभाग के जिम्मेदारी मिली है लंबा समय नहीं हुआ है लेकिन एक सुझाव आपके और से दिया गया था और उसको इंप्लिमेंट सरकार ने किया आज गोशना किया मुख्यवंत्री ने कि हो रहा चाहिए फूड प्रोसेशिंग हो चाहिए मिनरल बैस की चीज हो वह उसी चाहिए कपड़े बैस की हो वह तमाम हो चीजें उसी एरिया में लोगों को रोजगार देने के लिए हर उपकंड पर आज गोशनाएं कि उसमें चीजें हैं उनको रहस्टी में छूट दी है ताकि वो लोग उद्योग लगाने में उनको बेनिफिट मिले आज हमारे 15 उपतेशिल को तेशिल में कर्मोनत किया 26 नई उपतेशिल खोली है एक राजेस्टू अपील अधिकारी को खोला गया है वर्क के सुझाव लिए गए और सुझावों के माध्दम से बहतर बजट देने का प्रियास किया है और इन तमाम गोशनाओं को जल्द धरातल पर उतारा जाएगा और 2023 में सरकार रिपीट होने के लिए तमाम जो वादे कॉंग्रेस संगठन के और से किये गए थे उनको सरक कार पूरा करने का प्रियास कर रही है वीडियो जैनलिस्ट राम किसन सेनी के साथ दिनिस कसाना एवन टीवी चैपूर